जब जवाहरलाल नेहरू ने ये कहा कि जो साई चीन की ज़मीन चीन के पास चली भी गई, जो उसमें तो घास भी नहीं उगती, वो किसी काम की वैसी भी नहीं थी। उन्होंने कहा जवाहरलाल जी बाल तो आपके सर पे भी नहीं है, तो क्या ये सर काट के अलग कर देंगे? सर्वोच्च न्यायालय ने कई बार कहा कि प्रजातंत्र में विरोध की जगह है। क्या करे विपक्ष? क्या विपक्ष, क्या वेल में विपक्ष पहली बार आया था देश आजाद होने से लेके? क्या सुखराम के समय सेशन टू सेशन बीजेपी ने वॉश आउट नहीं किए थे? उन्होंने कहा सदन चलाने का जिम्मा सरकार का है, हमारा नहीं है। क्या उन्होंने चाइना से माफी मांगने की बात कही थी? क्या उन्होंने कोई बड़ी रोल आउट की बात कही थी कि सरकार ने ये घोषणा की इसको रोल आउट करें? क्या आपको पता है कि ये जो पार्लियामेंट में हुआ ये आजादी के बाद तीसरा इंसिडेंस है? उन्होंने पार्लियामेंट के बाहर एक फायरी स्पीच दिया, हजारों साधु इकट्ठा हुए थे और गोहत्या बंद करो ये कानून लाने के लिए सरकार पे दबाव था। दबदबा था, दबदबा है और दबदबा रहेगा। शोषण था, शोषण करूंगा, करता रहूंगा, आगे भी करूंगा।
एक तरफ Jagdeep Dhankhar की मिमिक्री से मोदी जी खूब आहत हुए, जाट कार्ड खेला गया, फिर जाट महिला पहलवानों पर खामोशी क्यों? सांसदों को चुन चुनकर सदन के बाहर फेंका गया, महिला पहलवानों का असम्मान हो रहा है। क्या भारत में लोकतंत्र अपनी अंतिम सांस ले रहा है? इसी सवाल का जवाब आज इस एपिसोड में ढूंढेंगे। वीकेंड with Wankhede कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। नमस्कार, मैं हूं अदिति और हमारे साथ स्टूडियो पर फिर एक बार Ashok Wankhede जी मौजूद हैं। स्वागत है सर आपका देशनीति के साथ जुड़ने के लिए। तीन मुद्दे फिलहाल सुर्खियों में हैं जहां हमने सरकार का दोगलापन या डबल स्टैंडर्ड देखा है। तीन मुद्दे पर अलग-अलग तरीके से चर्चा करेंगे, लेकिन फिलहाल जिस तरह से सांसदों को संसद से बाहर निकाला गया, उस मुद्दे को पूरी तरह से दरकिनार करते हुए ये Jagdeep Dhankhar की मिमिक्री का मामला सामने आया। सबसे पहले ये जानना चाहूंगी कि आपके हिसाब से कल्याण बनर्जी ने जो मिमिक्री की है, क्या आप उसे जायज ठहराते हैं?
यकीनन मैं इसको जायज़ ठहराता हूं, क्योंकि हमारा, अ, समाज, खासकर पॉलिटिकल एरिना इतना मैच्योर्ड है कि लोग व्यंग्यात्मक बातें कहते हैं। आप पार्लियामेंट के पुराने डिबेट उठा के देखिए तो जिस हिसाब से भाषणों में व्यंग के बाण चलते थे और जिस हिसाब से मजाक उड़ाया जाता था, कभी किसी ने इसको बॉडी शेमिंग नहीं कहा। उदाहरण के तौर पे साइचिन का जब मामला आया, जब जवाहरलाल नेहरू ने ये कहा कि जो साइचिन की ज़मीन चीन के पास चली भी गई, जो अक्साई चीन जो कहते हैं, उसमें तो घास भी नहीं उगती, वो किसी काम की वैसी भी नहीं थी। तो एक सदस्य ने उठ के खड़े हो गए, उन्हें कहा जवाहरलाल जी बाल तो आपके सर पे भी नहीं है, तो क्या ये सर काट के अलग कर देंगे? घास नहीं उगती तो वो ज़मीन भारत की नहीं। तो जवाहरलाल नेहरू के गंजेपन पर भी सीरियस डिस्कशन में यदि कटाक्ष किया जाता है तो वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का निष्कासन नहीं हुआ। ऑफ लेट यदि अटल जी के टाइम पे भी लालू यादव और जो लालू यादव भयानक रूप से, लालू यादव का वो स्पीच अभी भी यूट्यूब पे है कि अटल अटल जी को वो कह रहे हैं कि हम मानते हैं भाई कि जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि आप प्रधानमंत्री एक दिन बनेंगे, अब बन लिए हो, एक बार बन लिए हो, दो बार बन लिए हो, अब तो छोड़ दो पीछा देश का महोदय, जगह खाली करो, हमको आने दो। और वो ठहाका लगाते रहे। शेर शायरी होती थी, कविताओं का कविता पाठ होता था, एक कविता इसने सुनाई, उसका दूसरा कविता। शेर शायरी में सुषमा स्वराज का शेर और जिसको मौनी बाबा कहते थे कि जो लोग कहते थे बोलते नहीं, वो मनमोहन सिंह ने भी उस शेर का जवाब शेर से ही दिया। तो ये ये जगह युद्ध क्षेत्र नहीं है, ये रण नहीं है, कुश्ती का अखाड़ा नहीं है, ये वैचारिक मतभेद है। ठीक है, अलग-अलग राजनीतिक दल है, अलग-अलग विचारधाराएं हैं। जहां विचारधारा का टकराव होता है वहां गाली गलोच किसी के धर्म को लेके करें अशोभनीय है, निंदनीय है, विरोध होना चाहिए। सर्वोच्च न्यायालय ने कई बार कहा कि प्रजातंत्र में विरोध की जगह है, यदि विरोध नहीं हो तो प्रजातंत्र नहीं है, फिर तो वन पार्टी रूल हो गया, फिर तो डिक्टेटरशिप हो गई, तानाशाही हो गई।
लेकिन क्या सर आपको नहीं लगता कि अगर सरकार तानाशाही है तो विपक्ष को बहुत सोच समझकर हर एक स्टेप लेने की जरूरत है?
क्या करे विपक्ष? क्या विपक्ष, क्या वेल में विपक्ष पहली बार आया था देश आजाद होने से लेके? क्या सुखराम के समय सेशन टू सेशन बीजेपी ने वॉश आउट नहीं किए थे? और तब सुषमा स्वराज जी का इंटरव्यू सारी दुनिया ने देखा है। जब पूछा कि आप सदन चलने नहीं दे रहे, उन्होंने कहा सदन चलाने का जिम्मा सरकार का है, हमारा नहीं है, हम तो सवाल उठाएंगे। सवाल क्या उठे थे? क्या उन्होंने चाइना से माफी मांगने की बात कही थी? क्या उन्होंने कोई बड़ी रोल आउट की बात कही थी कि सरकार ने ये घोषणा की इसको रोल आउट करें? बात सिंपल थी, दो बच्चों ने पार्लियामेंट की दर्शक दीर्घा से नीचे कूदे, स्मोक स्प्रे किया, कुछ घोषणाएं दी। इसके बारे में गृह मंत्री वक्तव्य दे।
इसके बारे में प्रधानमंत्री वक्तव्य दें। क्या आपको पता है कि ये जो पार्लियामेंट में हुआ, ये आज़ादी के बाद तीसरा इंसिडेंस है? सबसे पहले जवाहरलाल नेहरू की मृत्यु के दो ढाई साल के बीच शास्त्री जी प्रधानमंत्री बनने के बाद उनका देहांत हो गया। इंदिरा गांधी ने बागडोरी संभाली थी, गुलजारी लाल नंदा गृह मंत्री थे। तब जिस जो आज बीजेपी है उस समय वो जनसंघ हुआ करती थी। तो जनसंघ के करनाल के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, उन्होंने पार्लियामेंट के बाहर एक फायरी स्पीच दिया। हजारों साधु इकट्ठा हुए थे और गोहत्या बंद करो ये कानून लाने के लिए सरकार पे दबाव था। उनके भाषण के बाद हजारों साधु अनरूल हो गए, आउट ऑफ कंट्रोल हो गए। उन्होंने पार्लियामेंट पे हमला बोल दिया। पार्लियामेंट के सुरक्षा कर्मियों ने बड़े मुश्किल से गेट वेट बंद करके उनको रोका। उसके बाद वो सारा हुजूम पार्लियामेंट के पास ऑल इंडिया रेडियो की बिल्डिंग थी जो लग हैं, उस पर घुसे, उसको तोड़फोड़ की। उसके बाद वो रफ़ी मार्ग पे आ गए। रफ़ी मार्ग पे आईएनएस की बिल्डिंग है जो आईईएनएस के नाम से जानी जाती थी, जहाँ सब अखबारों के ऑफिस थे, उसको तोड़फोड़ हो गई। उसके पास में लेबर और वाटर रिसोर्स की बिल्डिंग है मंत्रालय की, उसमें तोड़फोड़ की गई। दिल्ली में कर्फ्यू कर्फ्यू लगा अड़तालीस घंटे का। और उसके बाद क्या हुआ? सबसे पहले इस्तीफा हुआ गुलजारी लाल नंदा का, क्योंकि वो फेलियर रहे, इंटेलिजेंस फेलियर रही। दूसरी बार जब पाकिस्तान के आतंकियों ने हमला किया, अटल जी की सरकार थी, हमले के उसी दिन अटल जी ने तुरंत देश के सामने अपना वक्तव्य रखा और कहा कि पूरा देश इकट्ठा है इस आतंकी हमले के लिए और आतंकवाद को भारत में जगह नहीं। तेरह तारीख को हमला हुआ, अठारह तारीख को गृह मंत्री आडवाणी जी का स्टेटमेंट हुआ। यह परंपरा है इस देश की। ये ऐसा क्या हुआ कि ये दो लोग कूदने के बाद गृह मंत्री किसी चैनल के प्रोग्राम में इस पे बात करते हैं, प्रधानमंत्री किसी अपने चाहते अखबारों को बुला के इंटरव्यू दे के उसमें ये बात कहते हैं, लेकिन सदन पे ये बात नहीं कहते। एक परंपरा है, जब सदन चलता है तो सदन के बाहर वक्तव्य नहीं दिए जाते। ये सरकार सदन के प्रति जवाबदेही है, चुनी जनता ने है, लेकिन सरकार की जवाबदेही सदन के प्रति है। क्या जवाबदेही है सरकार की? स्पीकर कहते हैं कि वो मेरी जिम्मेदारी है, मेरे अंडर आता है। हर आदमी अपनी अपनी जिम्मेदारी लेगा तो फिर ये जिम्मेदारी सरकार की कैसी तय होगी? कल दिल्ली पुलिस कमिश्नर कहेगा कि दिल्ली में बढ़ती हुई जो वारदातें हैं, क्रिमिनल वारदातें, उसके लिए वो मैं मैं जिम्मेदारी लेता हूँ भैया, उसमें सरकार का कुछ नहीं है। हर आदमी अपनी अपनी जिम्मेदारी लेगा तो फिर सरकार तो कोई किसी पे, फिर तो अभी तक जितनी सरकारें हो गई उसके ऊपर उंगली नहीं उठ सकती। कोल स्कैम और जो टू जी स्कैम हुआ था वो जिस मंत्रालय ने हुआ था उसकी जिम्मेदारी ले लें, सरकार के लिए क्यों उसको भ्रष्टाचारी सरकार कहते हैं?
क्या गरज है?
लेकिन हर कोई इस मुद्दे पर विपक्ष के साथ था। जिस तरह से विपक्ष ने सवाल उठाया सदन में और गृह मंत्री अमित शाह आकर के इस जो सिक्योरिटी ब्रीच हुई इस पर वो बात नहीं कर रहे थे। सांसदों को निकाला जा रहा था, चाहे गोदी मीडिया हो चाहे इंडिपेंडेंट मीडिया हो।
थोक में थोक में इतना जबरदस्त निष्कासन कतई नहीं किया गया। ये इनटॉलरेंस ऑफ the government है। गवर्नमेंट टॉलरेट ही नहीं कर पा रही सवाल पूछना। अरे कुछ एक सांसद तो ऐसे थे कि जो सदन में नहीं थे उसका निष्कासन हो गया। मतलब आपने पहले लिस्ट बना के रखी है कि इनका निष्कासन करना है, कर दो। हमेशा निष्कासन ये अंतिम स्टेप होती है। एडजर्नमेंट होता है, दो घंटे के लिए एडजर्न हो जाता है, बारह बजे के बाद बैठेगी, फिर समझाइश होती है, फ्लोर मैनेजमेंट होता है। 2014 के बाद पार्लियामेंट्री अफेयर मंत्री का काम फ्लोर मैनेजमेंट का रहा ही नहीं है। वो एक ही है, एक प्रस्ताव रखते हैं, निष्कासन करवाते हैं, प्रस्ताव रखते हैं, निष्कासन करवाते हैं, क्योंकि आपके पास बहुमत है। जब कांग्रेस के समय अड़सठ लोगों का निष्कासन हुआ था तब भी हमने विरोध किया था, और आज एक लोगों का निष्कासन है, आज भी हम विरोध कर रहे हैं। निष्कासन ये भगोड़ापन है। आप सवालों के बौछार से बचने के लिए उनको बाहर करते हैं। बाहर उन्होंने मॉक पार्लियामेंट लगाई, उन्होंने जगदीप, अब Jagdeep Dhankhar जी को बहुत बुरा लगा। हो सकता है हर व्यक्ति का अपना चॉइस है, किसी को अपना कार्टून निकालने पे, अखबार में छपने पे बहुत बुरा लगता है, किसी को बहुत अच्छा लगता है कि मेरा भी कार्टून छपा, मैं भी एक प्रतिष्ठित व्यक्ति हो गया हूँ। सुधीर तेलंग हमारे बीच में नहीं है, बहुत फेमस कार्टूनिस्ट थे। उनका एक बार जब हमसे बात हो रही थी तो उन्होंने कहा कि मुरली मनोहर जोशी बहुत नाराज़ हुए हमसे, गुस्सा हुए कि आप हमारे कार्टून ही नहीं निकालते। ये इस देश की एक परंपरा है। यदि आप ये समझे, वो वो कहते ठीक है, उनको बुरा लगा, मान लेता हूँ, एक एक इंस्टेंस से मानेंगे कि चलो Jagdeep Dhankhar जी का नेचर ऐसा है कि वो मजाक पसंद नहीं करते, लेकिन उन्होंने वो जो मजाक हो रहा था वो पदासीन अधिकारी का हो रहा था, जो अध्यक्ष वहां बैठे थे उसका हो रहा था। उन्होंने उसको उपराष्ट्रपति पद से जोड़ा। चलो ठीक है, आप उपराष्ट्रपति हैं, आप उससे जोड़ सकते हैं। आपने उसको किसान से जोड़ा कि मैं किसान का बेटा हूं। आपने उसको जाट समाज से जोड़ा कि मेरे समाज का अपमान है। उनके शब्द है कि किसान का मैं, मैं व्यक्तिगत रूप से मेरा अपमान मैं सहन कर सकता हूं, लेकिन किसी किसान या किसी जाट का मैं अपमान सहन नहीं करूंगा, मैं आहुति दूंगा, अंतिम आहुति दूंगा। तो वो जाट कहाँ गए थे जब 700 किसान मर गए थे? क्या 700 किसान जो मरे तब उनमें जाट नहीं था? तब इनका जाट प्रेम कहाँ चला गया था? Sakshi Malik ने तो अभी जबरिया संन्यास ले लिया। जब Sakshi Malik शारीरिक शोषण के खिलाफ आंदोलन कर रही थी, लड़ रही थी, एफआईआर तक दर्ज नहीं हो रही थी उसकी, सर्वोच्च न्यायालय के कहने पे एफआईआर दर्ज हुई। जब वो धरने पे बैठी तो दिल्ली पुलिस ने बर्बरतापूर्ण उस धरने को बर्बाद कर दिया। तब उस जाट बेटी के लिए ये जाट क्यों नहीं बोले? जब पुलवामा हुआ या करवाया गया पता नहीं क्या हुआ उसमें, लेकिन उसमें जो शहीद हुए पैरामिलिट्री फोर्स के लोग, क्या उसमें जाट नहीं थे? तब उन जाटों के लिए दो आँसू बहाए इन्होंने। इनको जब अपने पे आती है तभी जाट याद आता है। उपराष्ट्रपति से इतनी ओछी और इतनी तुच्छ बात अपेक्षित नहीं थी। आज मेरे देश के उपराष्ट्रपति पद की अवमानना हुई है। मेरे राष्ट्रपति ने इस चीज को यदि इस किसी समुदाय विशेष या किसी किसानों के साथ जोड़ा हो, इस देश के किसान इतने आत्महत्या कर रहे हैं, अभी भी कर रहे हैं, क्या कभी उन किसानों के लिए इस किसान के पुत्र ने आंख में से पानी लाया? धनखड़ साहब सैनिक स्कूल से आते हैं, मैं भी सैनिक स्कूल का स्टूडेंट हूं। जो सैनिक स्कूल की शिक्षा है वो इतना इंटॉलरेंस नहीं है। सैनिक स्कूल गर्दन ऊंचे सीने के साथ गर्दन कॉलर को लगा के चलने और जीने का शिक्षा देती है। स्वयं उसका उदाहरण हो। जब प्रधानमंत्री के सामने नीचे झुक झुक के नमस्ते करते हो आप, तब राष्ट्रपति पद की गरिमा नहीं होती नीचे, उपराष्ट्रपति पद की गरिमा नीचे नहीं होती।
क्या आपको लगता है कि हमारे देश के जो उपराष्ट्रपति है, राज्यसभा के सभापति भी हैं और जो लोकसभा के स्पीकर हैं ओम बिरला, वो अपनी पद की गरिमा को भूल रहे हैं?
यकीनन, यकीनन।
या इस पूरे तंत्र में बस एक की चलती है, वो है मोदी जी, उसके आगे उपराष्ट्रपति हो, लोकसभा के स्पीकर हो, किसी का कोई महत्व नहीं।
बस मैंने तो यही कहा, कोई किसी को कोई महत्व नहीं है, किसी का कोई महत्व नहीं है। कौन बोलता है मुझे बताइए ना। क्या कभी स्पीकर को 2014 से लेके आज तक किसी भी स्पीकर को सरकार को डांटते हुए देखा है आपने? इससे तो अच्छा मैं महाराष्ट्र के स्पीकर को मानता हूं जिसके ऊपर आरोप लगते हैं कि अभी तक वो निर्णय नहीं दे पाए और सुप्रीम कोर्ट उनको लगातार लताड़ रही है, फिर भी वो निर्णय नहीं दे पा रहे। नागपुर विधानसभा में सुशील कुमार शिंदे की बेटी जो एमएलए है, विधायक है, उसने एक सवाल पूछा कि मेरे हॉस्पिटल में मशीन्स क्यों बंद पड़ी हुई है। सावंत साहब उठ के खड़े हो गए उन्होंने कहा कि विधायक, विधायिका को, विधायक महोदया को इतना दर्द है तो मुझे लेटर लिखती, सीधा विधानसभा में सवाल पूछने के पहले एक पत्र भी नहीं लिखा और यहाँ बैठ के आप राजनीति ला रही हो इसमें। तो स्पीकर ने मंत्री को डांटा, बोला सदस्य को मैंने परमिशन दी है सवाल पूछने की, और सवाल पूछने के पहले आपको पत्र लिखना ये जरूरी नहीं है। ये कौन सा कानून है कि आपको पत्र नहीं लिखा इसलिए सवाल पूछने का अधिकार नहीं है? आप सवाल का जवाब दीजिए और टाइम बाउंड जवाब दीजिए, आप क्या करना चाहते हैं वहां पे। ये परंपरा रही है, आप हो सकते हो, हर राजनीतिक दल जब सत्ता में होता तो स्पीकर उसी दल का होता है बाय एंड लार्ज, या उस गठबंधन का होता है, लेकिन उस चेयर की एक गरिमा है। चाहते हुए भी कई बार आपको सरकार को डांटना पड़ता है, सरकार को हाउस ठीक चले इसके लिए सरकार को बाध्य करना पड़ता है, सरकार को जवाबदेही हो इसलिए। यहाँ तो ऐसा पता पड़ा कि बिल्कुल यहाँ साष्टांग दंडवत, मतलब समझ ही नहीं आता कि ऊपर क्यों बैठे आप, नीचे बैठ के सर हाउस चलाइए ना ट्रेजरी बेंच के साथ, वो ज़्यादा अच्छा होगा। धनखड़ साहब तो पार्टी बन जाते हैं, विपक्ष ने कुछ जरा कुछ कह दिया और मोदी जी को घेरना शुरू कर दिया कि वो तुरंत बोल देते कि बात दूर तलक जाएगी, मैं कुछ बोलूंगा तो। अरे भाई आपको बोलने की जरूरत नहीं महाशय, आप हाउस कंडक्ट करिए, आगे वाले बोलेंगे। खड़गे जी का जवाब देने के लिए बीजेपी में बहुत सक्षम नेता खड़े हैं, आप क्यों बताना चाहते हैं कि more loyal than the king? आप क्यों उस पद की गरिमा घटा रहे हैं?
क्या आपको नहीं लगता, जो सवाल मैं पहले ही पूछ रही थी कि विपक्ष को लेकर के चाहे गोदी मीडिया हो चाहे इंडिपेंडेंट मीडिया हो, इस बात पर हम चर्चा कर रहे थे कि जो हुआ वो गलत हुआ, इस तरह से 140 से अधिक सांसदों को नि, निकाल देना उचित बात नहीं है। उपराष्ट्रपति Jagdeep Dhankhar पर, ओम बिरला पर सवाल उठाए जा रहे थे, लेकिन इस बीच एक मिमिक्री ने पूरे खेल को बिगाड़ दिया। जो गेंद शायद विपक्ष के पाले में था वो चला गया उनके हाथ से।
नहीं नहीं, कोई नहीं मिमिक्री ने खेल बिगाड़ा। बीजेपी फोकस चेंज करना है, नहीं नहीं वो चर्चा करना चाहते हैं लेकिन इसमें फंस गए।
अब तो चर्चा उसी की हो रही है।
मिमिक्री हुई तो बुरे किसका लगा? प्रधानमंत्री ने फोन करके कहा कि आपकी मिमिक्री हुई और आपके, आपका जो अपमान हुआ उससे मुझे बहुत बुरा लगा। और जैसे कि प्रधानमंत्री जी हमेशा विक्टिम कार्ड खेलते हैं, उन्होंने कहा कि पिछले 20 साल से मैं अपमानित होता रहा हूं। क्या अपमानित हुए भैया आप? किसने अपमानित किया आपको? सवाल पूछना आपके कुकर्मों का जवाब मांगना ही अपमान करना होगा या क्या? और आपको लगता है तो आपको कोई पीले चावल देके तो नहीं आया था कि आप प्रधानमंत्री बने? नहीं बनते, समाज सेवा करते हैं, संघ में प्रचारक बने रहते हैं, सत्ता का सुख भी उपभोगना है, लाखों के सूट भी पहनना है, करोड़ों के फ्लाइट में जाना है, सारा उपभोग करना है, लेकिन जवाबदेही नहीं देना।
रुपया तिरसठ रुपये होता है तो देश की गरिमा गिरती है, देश की प्रतिष्ठा गिरती है। तिरासी रुपये होने पे प्रतिष्ठा बढ़ती है। ये सवाल पूछो तो आप देशद्रोही हो गए, आप अपमानित कर रहे हैं आप मोदी जी को ऐसा सवाल पूछ के।
इसमें इस वक्त जो सबसे बड़ा मुद्दा है वो है महिला पहलवानों के साथ जो हुआ। वो बस इतना चाहते थे कि हमारे डब्ल्यूएफआई का अध्यक्ष एक महिला बने, लेकिन बनाया उनको गया जो कि बृजभूषण शरण सिंह, जो कि यौन शोषण के आरोपी हैं, उनके राइट हैंड को, उनके बिजनेस पार्टनर को बनाया गया। और तस्वीर इस तरह की आ रही थी कि मालाओं के साथ बृजभूषण शरण सिंह का स्वागत हो रहा है। इसे आप किस अंदाज में देखते हैं?
नहीं तो वो तो वो तो डमी कैंडिडेट है बृजभूषण जी का, क्योंकि स्वागत अध्यक्ष के गले में एक हार नहीं था।
ये तस्वीर है।
ये तस्वीरें देखिए आप, अध्यक्ष साथ में खड़े हैं वी का लेके, और उनके शब्द क्या थे? दबदबा था, दबदबा है और दबदबा रहेगा, शोषण था, शोषण करूंगा, करता रहूंगा, आगे भी करूंगा। शर्म नहीं। राष्ट्रपति जी ने ट्वीट किया, राष्ट्रपति भवन ने, उन्होंने कहा कि ये अच्छी परंपरा नहीं है जो अपमानित हुए हैं उपराष्ट्रपति। राष्ट्रपति भवन का ट्वीट मणिपुर पे कभी नहीं आया। छह महीने से मणिपुर जल रहा है, क्या राष्ट्रपति महोदया का, का कोई दायित्व मणिपुर के प्रति नहीं है? प्रधानमंत्री कहते हैं हम तो कभी राष्ट्रपति की धर्म और जाति से लेके मुझे कोई लेना देना नहीं है, वो मेरी देश की राष्ट्रपति है, मैं नतमस्तक होता हूँ उस महिला के संघर्ष के लिए। लेकिन क्या फिर उनको मणिपुर के बारे में एक शब्द नहीं बोलना था? आप आदिवासी समाज से आती है तो मणिपुर में तो आदिवासी समाज बहुत है, जो जो समाज लड़ रहा है वो आदिवासी समाज ही है, जिसका दमन हो रहा है कुकी वो तो आदिवासी ही है, उसके लिए एक शब्द नहीं आया। देश की होनहार बेटियां, आप महिला हैं, देश की होनहार बेटियां अपने शारीरिक शोषण के खिलाफ लड़ रही है, एक ट्वीट नहीं आया आपका। आपका ट्वीट आया कि एक इस पे एक एक कैंपेन चला दिया, क्योंकि आपने, आप उस चर्चा से नहीं भाग रहे हैं। ऐसा नहीं कि गृह मंत्री या प्रधानमंत्री बोल नहीं सकते। सवाल है वो दो लड़के जो कूदे हैं, वो जिस सवालों की वजह से कूदे हैं, उस सवालों के जवाबों का क्या करोगे? वो बेरोजगारी, बेरोजगारी के नाम पे कूदे हैं, महंगाई के नाम पे कूदे हैं, वो किसानों की समस्याओं को लेके कूदे हैं। आज उनका पाकिस्तानी लिंक ढूंढा जा रहा है, आज उनको आतंकी करार देने के लिए सारी एजेंसियां दिन रात मेहनत कर रही है।
उनका फैमिली बैकग्राउंड कभी आतंक का नहीं रहा, कोई किसी पे केस नहीं रहा, कभी कोई किसी गुनाह में अटेंड नहीं रहा। उसमें एक ई रिक्शा चालक है, एक रोज़ का काम करने वाला लेबर है, एक किसान है और एक वो लड़की है जो बहुत सारी डिग्रियां लेने के बाद भी नौकरी नहीं मिल रही है, इसलिए परेशान है। और इनका कॉमन फैक्टर भगत सिंह है। भगत सिंह फैन क्लब्स और भगत सिंह को मानने वाले ये युवा सोशल मीडिया के माध्यम से एक क्लब बना के बैठे और जब उनको लगा कि ये सरकार सिर्फ अपने मन की बात करती है, हमारी बात तो सुनती भी नहीं, तो भगत सिंह ने क्या किया था? वो टेररिस्ट एक्ट थोड़ी था। भगत सिंह ने जो विस्फोटक यूज़ किए थे उसमें किसी को क्या, किसी चेयर को भी क्रैक नहीं आया। इंसान को हार्म होने की बात ही अलग थी। उन्हें सिर्फ एक धमाका करना था, आवाज़ करना था, क्योंकि अंग, अंग्रेज जो थे, इंग्लैंड की जो महारानी जी थी, उनके कान तक ये बात पहुंचानी थी, भारत की जनता की पीड़ा विश्व के पटल पे रखनी थी। ऐसा ही इन बच्चों ने किया। इन्होंने किसी को हार्म नहीं किया, किसी को हानि नहीं पहुंचाई, बस आवाज वहां तक। लेकिन कम से कम भगत सिंह की शहादत इतना रंग लाई कि पूरे विश्व को पता पड़ा भारत के साथ क्या हो रहा है। अंग्रेज की, इंग्लैंड के रानी छोड़िए, पूरे इंग्लैंड के पार्लियामेंट में इसकी गूंज हुई, वहाँ डिस्कशंस हुए। लेकिन दुर्भाग्य है, वर्तमान सत्ता अंग्रेजों से भी गई गुजरी है, जो इन बच्चों की इस प्रयास को आतंकी करार देके उनके ऊपर राष्ट्रद्रोह का मुकदमा लगा के उनकी जिंदगी बर्बाद करना चाहती है।
सरकार बिल्कुल बेरोजगारी, महंगाई, पहलवान या मणिपुर के सवालों से भागती हुई तो नजर आ ही रही है। साथ ही साथ पहलवानों ने जो किया, Sakshi Malik ने, उन्होंने क्विट कर दिया कुश्ती। वहीं पर हमने देखा कि बजरंग पुनिया ने अपना जो पद्मश्री है वो जाकर के पीएम आवास के बाहर वो छोड़ करके आए, फुटपाथ पर छोड़ कर आए। क्या आपको लगता है देश की जनता इसे देख नहीं रही? क्या इस पर राम मंदिर भारी पड़ जाएगा या हिंदुत्व भारी पड़ जाएगा?
सवाल राम हिंदुत्व कभी भारी कहीं पड़ा नहीं, एक हिंदुत्व परसेप्शन बन, बनाते हैं। मैंने पिछली बार भी कहा था आपको यूपी के चुनाव के नतीजों के बाद कि राम मंदिर जहां बन रहा है वहीं बीजेपी हारी है।
हम्म।
बनारस के कॉरिडोर में जहां प्रधानमंत्री तीन दिन तक कैंप करके रहे और बनारस का मंदिर लोकार्पित हुआ, इतना गाजा वाजा हुआ, लेकिन उसमें से चौपन में से सत्ताईस सीटें अखिलेश ले गए। सवाल वो नहीं है, सवाल राम मंदिर का नहीं है। लेकिन होता क्या है, जब आपके पास कुछ नहीं है तो छोटी सी चीज को आप बड़ा इवेंट बनाते हैं। देखिए, उन लड़कों की समस्याएं इस देश की समस्याएं हैं, उसका जवाब आपके पास नहीं है तो उन लड़कों को कूदने का जो जो इशू है उससे बड़ा इशू आपने धनखड़ साहब के उस मिमिक्री का कर दिया।
जी ट्वेंटी कोई देश की अचीवमेंट नहीं है। जी ट्वेंटी की अध्यक्षता बाय रोटेशन है। या Congress, BJP, Bahujan Samajwadi party, Samajwadi party, Shiv Sena, किसी की भी डीएमके, एआईएडीएमके, किसी की भी सरकार होती केंद्र में तो भी भारत ही अध्यक्ष बनता, क्योंकि बाय टर्न अपना नंबर था। संयोग से मोदी जी प्रधानमंत्री है तो वो अध्यक्षता उनके पास आ गई, मतलब भारत के पास आ गई। लेकिन प्रोजेक्शन ऐसा हो रहा है कि पूरे विश्व ने चुना है उनको, जी ट्वेंटी को, कि अब भारत ही हमारा बस फिर ये अंतिम सत्य भारत है और मोदी जी अब नैया पार लगाएँगे। ऐसा कुछ नहीं था। फिर कहा गया कि सर्वसम्मति से पारित हुआ, सर्वसम्मति से पारित हुआ। इसके पहले इंडोनेशिया में जी ट्वेंटी था, क्या हुआ उसका? वहां सर्वसम्मति क्यों नहीं हो पाई? वहां सर्वसम्मति होने में किसने रोड़ा अटकाया? भारत ने रोड़ा अटकाया। इंडोनेशिया रोता रहा कि जी ट्वेंटी का फोरम या आर्थिक फोरम है, इसमें राजनीतिक चर्चा ना हो, इसमें यूक्रेन और रशिया का मामला ना लाया जाए। लेकिन भारत अड़ा रहा यूक्रेन और रशिया का मामला लाने में। उसमें रशिया के एम्बेसडर बाइकआउट करके चले गए और वो सहमति बने बगैर प्रस्ताव पड़ा रहा। भारत में होते से ही प्रधानमंत्री जी ने तुरंत मान लिया कि आर्थिक संगठन है, इसमें राजनीतिक चर्चा नहीं होनी चाहिए। अरे भाई, ये बात आज आप कह रहे हो, इंडोनेशिया में कहते तो शायद सर्वसम्मति वहां भी होती। आप रशिया से डर गए, आपने सर्वसम्मति के नाम से यूक्रेन और वो इश्यू पूरा ड्रॉप कर दिया, एक पैराग्राफ रेफरेंस के लिए दिया, उतना तो रेफरेंस वहां भी होना था। तो ये जो तक डिटेल लोगों के सामने नहीं आती तब तक, और जी ट्वेंटी का ऐसा अचीवमेंट हो गया, पूरे देश में हजारों करोड़, लाखों करोड़ रुपए खर्चा हुआ। जिस देश में पचासी इक्यासी करोड़ लोग सरकार के अनाज पे जिंदा रहते हो, वह सोने के थाली में व्यंजन परोसे गए। जी ट्वेंटी से भी बड़ा नैम इंदिरा गांधी ने करवाया था, लेकिन तब तो दिल्ली बंद नहीं थी, तब तो ऐसा इवेंट मार्केटिंग नहीं हुआ था। आप करिए, मार्केटिंग करिए, झूठ मत बोलिए, जो सच्चाई है लोगों के सामने रखिए। आज राम मंदिर बन रहा है, मैं मानता हूं राम मंदिर बन रहा है, एट व्हाट कॉस्ट? चौदह दिसंबर को अनीता नाम के इकतीस साल के महिला ने, अनीता यादव ने खुदकुशी कर ली, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर आवास योजना के तहत उसे एक लाख बीस हजार रुपये घर बनाने के लिए मिला कुशीनगर में, जो गोरखपुर से लगा हुआ जिला है।
वो जिस ज़मीन पे वो घर बना रही थी, जो ज़मीन थी उनकी, उसमें नीचे जो बेस होता है, प्लिंथ होती है नीचे की, वो बनाने में पैंसठ हज़ार रुपये लग गए। बाकी बच्चों में बड़ी मुश्किल से दो दीवारें खड़ी हो गई। बाकी पैसा कहाँ लाएंगे घर बनाने के लिए? तो माइक्रो फाइनेंस से पैसा लिया साढ़े अट्ठाईस प्रतिशत के बैच पे, और जब पैसा नहीं दे पाई तो आरबीआई की सारी गाइडलाइन ध्वस्त करते हुए ये माइक्रो फाइनेंस की कंपनी गले तक पहुंच गई, हरास करने लगी रिलेटिव के यहाँ जाके कि ये इनसे पैसा दिलवाओ। उसने तंग आके आत्महत्या की। इस देश में राम को घर की ज़रूरत नहीं है। एक सौ तिरालीस करोड़ घर इस भारत भूमि पे राम जी के लिए तैयार है। हर एक के दिल में राम बसते हैं। ये क्या राम के प्राण प्रतिष्ठा करेंगे? राम अपने मंदिर को देख के प्रसन्न नहीं होंगे, उस आरती का घर देख के प्रसन्न होते। क्या कभी इस क्रियान्वयन का आपने सोचा है? ट्वेंटी परसेंट जनधन के अकाउंट नॉन ऑपरेटिव है। क्या आपने सोचा है कि जब आप आंकड़े परोसते हो तो वाकई इसके लाभार्थी है या नहीं?
यानी देश के लोकतंत्र पर खतरे की घंटी बज रही है। देश में एक ही व्यक्ति है मोदी जी, सिर्फ मोदी जी की चलती है, बाकी किसी की नहीं चलती, चाहे वो उपराष्ट्रपति हो, राष्ट्रपति हो, लोकसभा स्पीकर हो या मंत्रिमंडल हो, जो दर्शाता है कि देश में डेमोक्रेसी नहीं दोस्तों, डिक्टेटरशिप जारी है। इसी के साथ इस एपिसोड में मैं विदा लूंगी और आप कमेंट बॉक्स में इस एपिसोड पर अपनी राय लिखें। ऐसे ही अहम मुद्दों पर अगले हफ्ते फिर से वानखेड़े जी के साथ चर्चा करेंगे। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा और आजाद मीडिया को सपोर्ट करने के लिए देशनीति के साथ बने रहिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।